आईए सिदा रूख करेंगे पिये मोदी के संबोधन में मुकाबला करते हुए दुनिया को अब चार महने से ज़्यादा समय बीद गया है इस दौरां तमाम देशों के 42 लाग से ज़्यादा लोग कोरोना से संकर्मित हुई है पौने 3 लाग से ज़्यादा लोगों की दुखत मुरुत्य हुई है भारत में भी अनेक परिवारों ने अपने स्वजन खोए है मैं सभी के प्रती अपनी संवेदना व्यक्त करता हूँ साथियों एक वाइरस ने एक वाइरस ने दुनिया को तहस्त नहस्त कर दिया है विश्व भर में करोडों जिन्दगियों संकट का सामना कर रही है सारी दुनिया जिन्दगी बचाने में एक प्रकार्चे जंग में जुटी है हमने ऐसा संकट न देखा है नहीं सुना है निश्चित तौर पर मानव जाती के लिए ये सब कुछ अकल्पनिया है ये क्राइसिस अभुद्पूर्वा है लेकिन ठकना हारना तूटना बिखरना मानव को मिल्जूर नहीं है सतर्क रहते हुए ऐसी जंग के सभी नियमों का पालन करते हुए अब हमें बचना भी है और आगे बढ़ना भी है आज जब दुनिया संकट में है तब हमें अपना संकल्प और मजबूत करना होगा हमारा संकल्प इस संकट से भी दिराट होगा साथियों हम पिछली सताब्डे से ही लगातार सुनते आए हैं कि 21 सदी हिंदुस्तान की है हमें कोरोना से पहले कि दुनिया को वैशिक व्यवस्थाओं को विस्तार से देखने समझने का मोका मिला है कोरोना संकट के बाद भी दुनिया में जो स्थीत्या बन रही है उसे भी हम दिरंतर देख रहे हैं जब हैं दोनों कालखंडों को भारत के नजरिय से देखते हैं तो लगता है कि 21 सदी भारत की हो ये हमारा सपना ही नहीं ये हम सभी की जिम्मेदारी भी है लेकिन इसका मार्द क्या हो विश्व की आज की स्थिती हमें सिखाती है कि इसका मार्ख एक ही है आत्म निर्भर भारत हमारे हां सांस्त्रों में कहां गया है एश्व पंथा यानि यही रास्ता है आत्म निर्भर भारत साथियों एक राष्ट के रूप में आज हमें एक बहुत एहम मोड पर खड़े हैं इतनी बड़ी आपदा भारत के लिए एक संकेत लेकर आई हैं एक संदेश लेकर आई हैं एक अउसर लेकर आई हैं मैं कुदाहरण के साथ अपनी बात बताने का प्रयास करता हूं जब कोरोना संकर शुरू हुआ तब भारत में एक भी PPE कीट नहीं बनती थी N95 मास का भारत में नाम मात्र उत्पादन होता था आज स्थिती ये है कि भारत में ही हर रोज 2 लाग PPE और 2 लाग N95 मास बनाए जा रहे है ये हम इसलिए कर पाए क्योंकि भारत ने आपदा को आउसर में बदल दिया आपदा को आउसर में बदलने की भारत की ये द्रश्टी आत्म निर्भर भारत के हमारे संकर्प के लिए उतनी ही प्रभावी सिद्ध होने वाली है साथियों आज विश्व में आत्म निर्भर सब्द के मायने पूरी तरह बदल गए है ग्लोबल वर्ल में आत्म निर्भरता की डेफिनेशन बदल रही है अर्थ केंदरित वैश्वी करण बनाम मानव केंदरित वैश्वी करण की चर्चा आज जोरों पर है विश्व के सामने भारत का मुल्भु चिंतन आशा की किरण नजर आता है भारत की संस्कृती भारत के संस्कार उस आत्म निर्भरता की बात करते हैं जिसकी आत्मा वसुधैव कुटुम कंप है विश्व एक परिवार भारत जब आत्मनिर्भरता की बात करता है तो आत्म केंदरित व्यवस्था की वकालत नहीं करता है भारत की आत्मनिर्भरता में संसार के सूख, सहयोग और शांती की चिंता होती है जो संस्कृती जय जगत में विश्वास रखती हो जो जीव मात्र का कल्यान चाहती हो जो पूरे विश्व को परिवार मानती हो जो अपनी आस्था में माता भुमी ही पुत्तो अहम पृत्विय इसकी सोच रखती हो जो पृत्वी को मा मानती हो वो संस्कृती वो भारत भुमी जब आत्म निर्भर बनती है तब उससे एक सुखी समरुद्व विश्व की संभावना भी सुनिश्चित होती है भारत की प्रगती में तो हमेशा विश्व की प्रगती समाहित रही है भारत के लक्षों का प्रभाव भारत के कारियों का प्रभाव विश्व कल्यान पर पड़ता ही है जब भारत खुले में सौच से मुक्त होता है तो दुनिया की तश्वीर भी बदलती है टीबी हो कूपोशन हो पोलियो हो भारत के अभ्यानों का असर दुनिया पर पड़ता ही है इंटरनेशनल सोलर अलाइंस ग्लोबल वार्मिंग के खिराप भारत की दुनिया को सौगात है इंटरनेशनल योगा दिवस की पहल दुनिया भर में भारत की भूरी भूरी प्रसंसा होती है तो स्वाभाविक है हर भारती अगर्व करता है दुनिया को विश्वास होने लगा है कि भारत बहुत अच्छा कर सकता है मानो जाती के कल्यान के लिए बहुत कुछ अच्छा दे सकता है सवाल यह है कि आखिर कैसे इस सवाल का भी उत्तर है 130 करोर देश वाजियों का आत्मनिर भर भारत का संकल्ब साथियों हमारा सदियों का गवरवपुन इतिहास रहा है भारत जब समृत्य था सोने की चिडिया कहा जाता था संपन्न था तब सदा विश्व के कल्यान की राह पर ही चला वक्त बदल गया देश गुलामी की जंजीरों में जखड गया हम विकास के लिए तरस्ते रहे आज फिर भारत प्रोडक्स ने दुनिया को उस संकट से निकाला था आज हमारे पास साधन है हमारे पास सामर्थ है हमारे पास दुनिया की सबसे बहतरीन टैलेंट है हम बेस्ट प्रोडक्स बनाएंगे अपनी क्वालिटी और बहतर करेंगे सप्लाई चेन को और आधुनिक बनाएंगे ये हम कर सकते हैं और हम जरूर करेंगे साथियो मैंने अपनी आँखों के सामने कच्छ भूकम के वो दीन देखे हैं हर तरफ सिर्फ मलबा ही मलबा सब कुछ द्वस्त हो गया था ऐसा लगता था मानो कच्छ मौत की चादर ओड़ कर सो गया हो उस परिस्तिती में कोई सोज भी नहीं सकता था कि कभी हालत बदल पाएंगे लेकिन देखते ही देखते कच उठ खड़ा हुआ कच चल पड़ा कच बढ़ चला यही हम भारतियों की संकल पशक्ती है हम ठान लें तो कोई लक्ष और संबव नहीं कोई राह मुश्किल नहीं और आज तो चाह भी है राह भी है यह है भारत को आत्म निर्भर बनाना भारत की संकल पशक्ती ऐसी है कि भारत आत्म निर्भर बन सकता है साथ्यों आत्म निर्भर भारत की यह भगवे इमारत पांच पीलर्स पर खड़ी होगी पहला पिलर एकोनोमी एक ऐसी एकोनोमी जो इंक्रिमेंटल चेंज नहीं बलकि कॉंटम जंप लाए दूसरा पिलर इंफरस्ट्रक्शर एक ऐसा इंफरस्ट्रक्शर जो आदुनिक भारत की पहचान बने तीसरा पिलर हमारी सिस्टिम एक ऐसा सिस्टिम जो बीती सताब्दी की रीती निती नहीं बलकि 21 सदी के सपनों को साकार करने वाली टेकनोलोजी ड्रिवन व्यवस्ताओं पर आधारित हो 14 पिलर हमारी डेमोग्राफी दुनिया की सबसे बड़ी डेमोक्रेसी में हमारी वाइब्रन डेमोग्राफी हमारी ताकत है आत्म निर्भर भारत के लिए हमारी उर्जा का स्रोथ है पांचवा पिलर डिमांड हमारी अर्थे ववस्ता में डिमांड और सप्लाई चेन का जो चक्र है जो ताकत है उसे पूरी ख्षमता से इस्तेमाल किये जाने की जरुष है देश में डिमांड बढ़ाने के लिए डिमांड को पूरा करने के लिए हमारी सप्लाई चेन के हर स्टेक होल्डर का ससक्र होना जरुरी है हमारी सप्लाई चेन हमारी आपूर्ती की उस ववस्ता को हम मजबूत करेंगे जिसमें मेरे देश की मिट्टी की महक हो हमारे मद्दुरों के पसीने की खुश्बू हो साथियों कोरोना संकड का सामना करते हुए नए संकल्प के साथ मैं आज एक विशेश आर्थिक पैकेज की गोश्णा कर रहा हूँ यह आर्थिक पैकेज आत्म निर्भर भारत भ्यान की आत्म निर्भर भारत भ्यान की एहम कड़ी के तौर पर काम करेगा साथियों हाल में सरकार ने कोरोना संकड से जुड़ी जो आर्थिक गोश्णाय की थी जो रिजर्ब बैंक के फैंसले थे और आज जिस आर्थिक पैकेज का एलान हो रहा है उसे जोड़ दें तो ये करीब करीब बीस लाग करोड रुपिय का है बीस लाग करोड रुपिय का है ये पैकेज भारत की जिडिफी का करीब करीब दस प्रतिशत है इन सब के जरिये देश के विबिन वर्गों को आर्थिक ववस्था की कडियों को बीस लाग करोड रुपिय का संबल मिलेगा सपोर्ट मिलेगा बीस लाग करोड रुपिय का एक पैकेज दो हजार बीस में देश की विकास यात्रा को ट्वेंटी लाग्स ट्वेंटी ट्वेंटी में आत्म निर्भर भारत भ्यान को एक नई गती देगा आत्म निर्भर भारत के संकल्प को सिद्ध करने के लिए इस पैकेज में लेंड, लेबर, लिक्विडिटी और लॉज सभी पर बल दिया गया है ये आर्थिक पैकेज हमारे कुटिर उद्योक, ग्रह उद्योक, हमारे लगू मंजोले उद्योक, हमारे MSME के लिए हैं जो करोडों लोगों की आजिविका का साधन है जो आत्म निर्भर भारत के हमारे संकल्प का मजबूत आधार है ये आर्थिक पैकेज देश के उस स्रमिक के लिए हैं देश के उस किसान के लिए हैं जो हर सिती, हर मौसम में देश वाश्यों के लिए दिन रात परिश्रम कर रहा है ये आर्थिक package हमारे देश के मद्यम बर्क के लिए है जो इमामदारी से टेक्ष देता है देश के विकास में अपना योगदान देता है ये आर्थिक package भारत ये उद्योग जगत के लिए है जो भारत के आर्थिक सामर्थ को बुलंदी देने के लिए संकल्पित है कल्षे शुरू करके आने वाले कुछ दिनों तक वित्त मंत्री जी द्वारा आपको आत्मा निर्भर भारत अभ्यान से प्रेरित इस आर्थिक प्रकेज की विस्तार से जानकारी दी जाएगे साथियों आत्मा निर्भर भारत बनाने के लिए बोल्ड रिफॉर्म्स की प्रतिविद्धता के साथ अब देश का आगे बढ़ना अनिवारिया है आपने भी अनुभव किया है कि बीते च्छे वर्षों में जो रिफॉर्म्स हुए उनके कारण आज संकट के इस समय भारत की विवस्ताएं अधिक सक्षम अधिक समर्थ नजर आई है वर्ना कौन सोच सकता था कि भारत सरकार जो पैसे भेजेगी वो पूरा का पूरा गरीब की जेब में किसान की जेब में पहुँच पाएगा लेकिन यह हुआ वो भी तब हुआ जब तमाम सरकारी दफ्तर बंद थे ट्रांस्पोर्ट के साधन बंद थे जंधमन आधार मोबाइल जे ए एम जेम की त्री सक्ति से जुड़ा सिर्फ एक रिफॉर्म था जिसका असर हमने अभी देखा अब रिफॉर्म्स के उस दाइरे को व्यापक कर रहा है नई उचाई देनी है यह रिफॉर्म्स खेती से जुड़ी पूरी सप्लाई चेन में होंगे ताकि किसान भी ससकता हो और भविश में कोरोना जैसी किसी दूसरे संकट में क्रिशी पर कम से कम असर हो यह रिफॉर्म्स रेशनल टैक्स सिस्टम शरर और सपस्ट नियम कानूं उत्तम इंफाच्च्चर समर्त और सक्षम हुमन डिसोर्सिच और मजबूत फाइनांचल सिस्टम के निर्माण के लिए होंगे यह रिफॉर्म्स बिजनेश को प्रोशाइद करेंगे निवेश को आकरशित करेंगे और मेक इन इंडिया के हमारे संकल्प को ससक्त करेंगे साथियों आत्म निर्भरता आत्म बल और आत्म विश्वास से ही संबव है आत्म निर्भरता ग्लोबल सप्लाई चेन में कडीश परधा के लिए भी देश को तयार करती है और आज ये समय की मांग है कि भारत हर्ष परधा में जीते ग्लोबल सप्लाई चेन में बड़ी भूमी का निभाए इससे समझते हुए आर्थिक पैकेज में अनेक प्रावधान किये गए है इससे हमारे सभी सेक्टर्स की एफिशन्सी बढ़ेगी और क्वालिटी भी सुनिश्चित होगी साथियों ये संकट इतना बड़ा है कि बड़ी से बड़ी व्यवस्ताएं हिल गई है लेकिन इनी परिश्टितियों में हमने देश ने हमारे गरीब भाई बहनों की संगर्ष शक्ति उनकी संयम सक्ति का भी दर्शन किया है खास कर हमारे जो रेडी वाले भाई बहने हैं ठेला लगाने वाले हैं पट्री पर सामान बेचने वाले हैं जो हमारे स्रमिक साती हैं जो इस घरों में काम करने वाले भाई बहने हैं उन्होंने इस दोरान बहुत कष्ट जेले हैं, तपच्या की है, त्याक किया है, ऐसा कौन होगा जिसने उनकी अनुपस्तिति को महसूस नहीं किया, अब हमारा कर्टब यह हैं, उन्हें ताकत पर बनाने का, उनके आरति हितों के लिए कुछ बड़े कदम उठाने का, इसे ध्यान में रखते हुए, गरीब हो, स्रमीक हो, प्रवासी मद्दूर हो, पशुपालख हो, हमारे मचवारे साती हो, संगटिक शेत्र से हो या संगटिक से हर तबके के लिए आर्थिक पैकेज में कुछ महत्वपूर्ट फैसलों का ऐलान किया जाएगा, साथियों, कोरोना संकट ने हमें, लोकल मैनुफैक्चरिंग, लोकल मार्केट, लोकल सप्लाइचेन, इसका भी महत्वब बराबर समझा दिया है, संकट के समय में, लोकल ने ही, हमारी डिमांड पूरी की है, हमें इस लोकल ने ही बचाया है, लोकल सिर्फ जरूरत नहीं, बल्कि हम सब की जिम्मेदारी है, समय ने हमें सिखाया है, कि लोकल को हमें, अपना जीवन मंत्र बनाना ही होगा, आपको आज जो ग्लोबल ब्रैंड्स लगते हैं, वो भी कभी ऐसे ही बिल्कुल लोकल थे, लेकिन जब वहां के लोगों ने उनका इस्तेमाल शुरू किया, उनका प्रचार शुरू किया, उनकी ब्राणिंग की, उन पर घर्व किया, तो वो प्रोडक्स लोकल से ग्लोबल बन गए, वो प्रोडक्स लोकल से ग्लोबल बन गए, इसलिए आज से हर भारतवासी को अपने लोकल के लिए भोकल बनना है, लोकल के लिए भोकल बनना है, न सिर्फ लोकल प्रोडक्स खरिदने हैं, बल्कि उनका घर्व से प्रचार भी करना है, मुझे पुरा विश्वास है कि हमारा देश ऐसा कर सकता है, आपके प्रहास होने तो हर बार आपके प्रती, मेरी स्रद्धा को और भड़ाया है, मैं गर्व के साथ एक बात महसुस करता हूं, याद करता हूं, जब मैंने आपसे देश से खादी खरिदने का आग्रे किया था, ये भी कहां था कि देश के हैंडलूम बरकर्स को सपोर्ट करें, आप देखिए, बहुत ही कम समय में खादी और हैंडलूम दोनों को ही डिमांड और विक्री रिकॉर्ड्स दर पर पहुँच गई, इतना ही नहीं, उसे आपने बड़ा ब्राण भी बना दिया, बहुत छोटा सा प्रहास्ता, लेकिन परणा मिला, बहुत अच्छा परणा मिला, साथियों, सभी एक्सपर्स बताते हैं, साइंटिस्ट बताते हैं, कि कोरोना, लंबे समय तक हमारे जीवन का हिस्सा बना रहेगा, लेकिन साथ ही हम ऐसा भी नहीं होने दे सकते कि हमारी जिंदगी सिर्फ और सिर्फ कोरोना के इर्धगिर्ध ही सिमट कर रह जाए हम मास्क पहनेंगे दो गजदूरी का पानन करेंगे लेकिन अपने लक्षों को दूर नहीं होने देंगे इसलिए लोगडाउन का चौथा चराण लोगडाउन फोर पुरी तरह नए रंग रूप वाला होगा नए नियमों वाला होगा राज्यों से हमें जो सुझाओं मिल रहे हैं उनके आधार पर लोगडाउन फोर इससे जुड़ी जानकारी भी आपको 18 मैसे पहले दी जाएगी मुझे पूरा भरोसा है कि नियमों का पालन करते विये हैं हम करोना से लड़ेंगे भी और आगे भी बढ़ेंगे साथियों हमारे यहां कहा गया है सर्वम आत्म वशम सुखम अर्थात जो हमारे वश में है जो हमारे नियंत्रण में है वही सूख है आत्म निर्भरता हमें सूख और संतोष देने के साथ साथ ससक्त भी करती है 21 सदी भारत की सदी बनाने का हमारा दाइत्व आत्म निर्भर भारत के प्रण से ही पुरा होगा इस दाइत्व को एक सो तीस करोर देश्वास्यों की प्रान सक्ति से ही उर्जा मिलेगी आत्म निर्भर भारत का ये यूग हम भारतवासी के लिए नूतन प्रण भी होगा नूतन परव भी होगा अब एक नई प्रान शक्ति नई संकल्प सक्ति उसे ले करके हमें आगे बढ़ना है जब आचार विचार कर्तव भाव से सराबोर हो करमड़ता की पराकाष्टा हो कौशल्य की पूजी हो तो आत्म निर्भर भारत बनने से कौन रोग सकता है हम भारत को आत्म निर्भर भारत बना सकते है हम भारत को आत्म निर्भर बना कर रहेंगे इस संकल्प के साथ इस विश्वास के साथ मैं आपको बहुत बहुत शुब कामनाई देता हूँ आप अपने स्वास्त का अपने परिवार अपने करीबियों का जरूर ध्यान रखिए बहुत बहुत धन्यवाद क्वाद आत्म निर्भर कैंट